Kharcha Pani is brought to you by Livogen tonic. थकान और कमजोरी से दे आजादी।
इतनी थकान, मैराथन भाग रहे हो?
मैराथन? अरे मैं तो रोज ऐसे ही थकी रहती हूँ।
थकान और कमजोरी खून में आयरन की कमी के लक्षण हैं। लीजिए Livogen tonic. इसमें है ऑर्गेनिक आयरन और कई ऐसे तत्व जो दें थकान से आज़ादी।
नमस्ते, मेरा नाम सिद्धांत है, साथ में अंशुमान जी हैं। ये है Kharcha-Pani. अंशुमान जी, आ, स्थितियों को क्या इस समय आप संभलता हुआ मान सकते हैं? धीरे धीरे बहुत जो मंथर चाल से अगर संभलता हुआ माने तो क्या इस दिशा में?
अगर आप सिद्धांत, Kharcha-Pani में आपका भी स्वागत है और सारे दर्शकों का भी स्वागत है। है स्थितियों को दो नजरिए से हम देख सकते हैं। बड़े शहरों में ऑक्सीजन की सप्लाई धीमे धीमे वापस आने लगी है। है जो एसओएस, जो क्राइसिस के मैसेजेस आ रहे थे दिल्ली बड़े शहरों से, वो मैसेज धीमे धीमे थम रहे हैं। कई हॉस्पिटल्स ने कहा है कि उनको फुल प्रेशर की ऑक्सीजन सप्लाई मिल रही है, लेकिन ऑक्सीजन की समस्या अब छोटे शहरों की तरफ बढ़ रही है।
हम्म।
है तमाम ऐसी सूचनाएं मेरठ, अलीगढ़ और छोटे-छोटे कस्बों से, बाकी जगह से आ रही हैं जहां पर ऑक्सीजन की शॉर्टेज है, क्योंकि मरीज तो वहां पहुंच रहे हैं। है एक तो चीज ये है, तो इसे आप सुधार भी मान सकते हैं या मान सकते हैं कि संक्रमण जिस रफ्तार से नीचे की तरफ ट्रेवल कर रहा है, बड़े शहर से उतरकर छोटे शहरों की तरफ ट्रैवल कर रहा है, वैसे वैसे वहां पर जो बुनियादी ऑक्सीजन की चुनौती है वो वो बढ़ती जा रही है।
हम्म।
ये उसका दूसरा पहलू है। दूसरा ये कि रेमडेसिविर को लेकर अभी भी बहुत सारे सारी गफलत, बहुत सारी चुनौतियां बनी हुई हैं। अलग-अलग राज्य सरकारों ने अलग-अलग तरीके के नियम बना रखे हैं और अभी भी बहुत सारी सारा दबाव और, और मांग ऑक्सीजन वाले बेड्स की है। लेकिन एक चीज हुई है पिछले दस बारह दिन में कि सरकारें तो नहीं कर पाई, सरकारों के तो बस का नहीं था, लेकिन बाकी जो बाकी जो एजेंसियां थी, बाकी जो चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशंस थे, बाकी लोग थे, उन्होंने बेड्स की और हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर की कैपेसिटी में टेम्परेरी एड करना शुरू किया है, ऑगमेंट करना शुरू किया है। और उसका ये नतीजा है कि अस्पतालों पर के बाहर जो कतारें थीं या जो थी वो धीमे धीमे मूव किए जा रहे हैं उनकी तरफ। ये फिलहाल अगर आप एक मैक्रो पिक्चर देखने की कोशिश करें तो समझ में आता है।
हम्म। आ, ये मैक्रो पिक्चर तो ये हो गई, और उसके अलावा ये भी समझ में आता है कि रेमडेसिविर वगैरह को लेके मैं अभी पढ़ रहा था कि कुछ लोगों की बातचीत कि गिलियड साइंसेज जिसने रेमडेसिविर को डेवलप किया था, तो रेमडेसिविर गिलियड साइंसेज ने बार बार कहा है कि भाई आपको जितना रेमडेसिविर चाहिए वो बताइए, हम इतना करोड़ देने का वादा करते हैं, इतने करोड़ डोज देने का वादा करते हैं।
हाँ।
ये उस समय जब डब्ल्यू एच ओ से लेकर सारे हेल्थ एक्सपर्ट्स बोल रहे हैं रेमडेसिविर सही दवा नहीं है, it's not a good drug to deal with the Covid. और यहाँ पर मैं आज गिलियड के बारे में पढ़ रहा था, गिलियड साइंसेस के बारे में, इनके ऊपर ऐसे आरोप लंबे समय से लगते रहे कि इन्होंने कोई रोग है उसको डील करने के लिए दवा बनाई और उसको रोल आउट करने में आ, इन पर आरोप है कि इन्होंने डिलिबरेट देरी की।
इन्होंने डेलिबरेट देरी की, क्यों? इन पर जांच बैठाई गई यूएस में कि साहब आपने प्रॉफिट कमाने के लिए आपने देर की। तो अब रेमडेसिविर का पूरा चक्कर ही समझ में नहीं आता है। मुझसे कोई रेमडेसिविर मांगने आता है जैसे हेल्प के लिए, तो मुझे पता नहीं कि क्या किया जाए। मैं उस दुविधा में पड़ा हूं कि क्या वैज्ञानिकों की, डॉक्टरों की जो कह रहे हैं टीवी स्क्रीन पे उनकी बात सुनी जाए कि जो पेशेंट हाथ में पर्चा लेके खड़ा है उसकी बात सुनी जाए। ये गफलत है रेमडेसिविर को लेके बहुत।
ये ये गफलत भी है सिद्धांत। एक तो फार्मास्यूटिकल कंपनियां कैसे काम करती हैं ये तो बात निकलेगी तो फिर दूर तलक जाएगी जाएगी एक दूसरी ही कहानी है पूरी तरह से। मुझे लगता है कि नेटफ्लिक्स देखने वाले नेटफ्लिक्स पर ऐसी तमाम डॉक्यूमेंट्रीज दे सकते देख सकते हैं कि फार्मास्यूटिकल कंपनीज के काम करने का तौर तरीका दुनिया में क्या है, और उस पर बहुत सारा रिसर्च उनके तरीकों पर मौजूद है, पर हम आज उस पर हमारी बातचीत का विषय नहीं है। अगर रेमडेसिविर उपयुक्त दवा नहीं है तो हर हॉस्पिटल प्रिस्क्राइब क्यों कर रहा है? है हर दूसरे मरीज के, क्योंकि रेमडेसिविर ऐसे बाजार में पैरासिटामोल की तरह तो मिलती नहीं है, अस्पताल के पर्चे पर मिल रही।
हम्म।
हर दूसरा मरीज किसी अस्पताल का पर्चा लिए हुए खड़ा हुआ है। मरीज के अटेंडेंट्स को, तीमारदारों को डॉक्टर कह रहे हैं लेके आइए, नहीं तो मरीज नहीं बचेगा, पांच पांच छह छह इंजेक्शन लेकर आइए। उधर दूसरी तरफ सरकार के ही डॉक्टर कंट्राडिक्टरी बयान दे रहे हैं। एक तरफ यह कहा जा रहा है कि नहीं उसकी जरूरत नहीं है, दूसरी तरफ यह कहा जा रहा है कि नहीं उसकी जरूरत है जो क्रिटिकल वाले पेशेंट है। अरे तो क्रिटिकल पेशेंट ही तो रेमडेसिविर मांग रहे हैं भाई, है जो जो होम क्वारंटीन में उसको तो रेमडेसिविर की जरूरत नहीं है नहीं है।
जी हाँ।
तो एक तो ये पहल, पहलू है कि ये सरकार के कोविड प्रोटोकॉल का की चुनौती है कि अगर कोविड प्रोटोकॉल में ये रेमडेसिविर लिखी है तभी तो देश भर के डॉक्टर और हॉस्पिटल्स उसको प्रिस्क्राइब कर रहे हैं, और अगर वो
और तमाम राज्य सरकारें प्रोक्योर कर रही हैं
और सरकारें थोक में उठा रही हैं और जब खरीद रही हैं तो इसका मतलब है कि वो मेडिसिन यूज हो रही है, मेडिसिन प्रिस्क्रिप्शन में है। तो कोशिश सरकार को ये करनी चाहिए कि बजाय इस पर गफलत या कंफ्यूजन फैलाने के, पहले ये तो कोशिश करे कि उसकी सप्लाई हो जाए, लोगों के पास हो जाए। तीन तीन दिन तक, चार चार दिन तक लोगों को रेमडेसिविर नहीं मिल रही। राज्यों ने अलग अलग नियम बना दिए हैं। जो जो सीमावर्ती राज्य हैं उसमें मरीज पर्चा लेकर दूसरे राज्य में जाता है तो वहां उसको पर, को दवा नहीं मिलती क्योंकि वो दूसरे राज्य से आया हुआ होता है। तो ये आ, ये एक और आ, जो पूरे आ, पूरे प्रोटोकॉल की जो चुनौती है वो हमें आ, दिखाई दे रही। हाँ, दवा कंपनियां शॉर्टेजेस का कैसा काम करती हैं और क्या कर रही हैं उस पर तो वैक्सीन को लेकर जो दुनिया में लेदे मची है इस समय पूरी दुनिया में, वही उसी पर हम लोग आज चर्चा करने वाले हैं।
हम्म। हम्म। तो वैक्सीन को लेके जो जैसा अंशुमान जी ने बताया उस पर चर्चा करने वाले हैं। यूरोपियन यूनियन, अब जो सीरम इंस्टीट्यूट है जो ऑक्सफोर्ड AstraZeneca की वैक्सीन जो डेवलप की हुई है उसको मैन्युफैक्चर कर रहा है, यूरोपियन यूनियन ने AstraZeneca उस पर legal Action शुरू कर दिया है। ये बात अंशुमान जी लंबे समय से आ रही है। यूरोपियन यूनियन ने सीरम से भी कहा था कि आप सप्लाई नहीं कर रहे हैं, अब AstraZeneca से भी कहा है कि साहब आपने जितने डोज का वादा किया था उतने डोज आप सप्लाई नहीं कर रहे हैं। इनसे इन्होंने वादा किया था 30 करोड़ डोज का और सप्लाई कर पाए हैं तीन करोड़ डोज ही। मतलब 2021 के पहले क्वार्टर में 2021 में जो पहला क्वार्टर बीता है, जनवरी, फरवरी, मार्च का मतलब अगर वित्तीय वर्ष के हिसाब से ना चले तो। और कंपनी अपना प्रॉमिस नहीं रख पा रही है, अब फंसी हुई है कि कहाँ सप्लाई करें, जहाँ बन रहा है वहाँ सप्लाई करें, कि दुनिया भर में सप्लाई करें। कुल मिला के काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजिंग स्थिति है कंपनी के लिए।
सिद्धांत, जैसे जैसे कोविड के का वैक्सीनेशन आगे बढ़ रहा है, और हमने ये बात कही थी kharcha paani में कि भारत जो कि Vaccine का प्रोड्यूसर और एक्सपोर्टर है, जब वो इंपोर्टर हो जाएगा तो दुनिया में पूरे Vaccine के मार्केट का ढांचा बदल बिगड़ जाएगा, बदल जाएगा। और हम वही देख रहे हैं, AstraZeneca भारत की Vaccine सप्लायर्स के की जो पाइपलाइन उसका एक बड़ा हिस्सा रखती रखती है और भारत की तरफ से डिमांड काफी बड़ी। हालांकि यूरोपियन यूनियन के फैसले का भारत से कोई सीधा लेना देना नहीं है, लेकिन AstraZeneca शुरुआती Vaccine में है जिसको दुनिया में बहुत सारे देश इस्तेमाल कर रहे हैं, हैं?
हम्म।
और यूरोपियन यूनियन के साथ जो डिस्प्यूट है वो डिस्प्यूट ये है कि 30 करोड़ डोजेस दिए जाने थे 27 देशों को यूरोपियन यूनियन के AstraZeneca की तरफ से, और इसमें 10 करोड़ की बढ़ोतरी और की जानी थी। यानी जो contract था AstraZeneca के साथ वो contract करीब करीब 40 करोड़ डोजेस का था और वो AstraZeneca पूरा नहीं कर पाई।
ओके हाँ।
अब यहाँ फार्मास्यूटिकल कंपनीज जिनकी हमने बहुत तारीफ की थी, जिन पर हमने बहुत तालियां बजाई थी पिछले साल, उनके वो सवालों के घेरे में आ रही हैं। क्या उन्होंने अपनी कैपेसिटी से ज्यादा कमिट कर लिया? क्या उन्होंने सिर्फ इसे बिजनेस के तरीके से देखने की कोशिश की और उसके बाद जब उन्हें उन्होंने ये नहीं सोचा कि डिमांड जब बढ़ेगी तो उसकी कैपेसिटी कहां से आएगी? AstraZeneca कैपेसिटी के शिकार है। एक सवाल तो ये है कि क्या इनके पास इतनी कैपेसिटीज नहीं है जो अवेलेबल नहीं है? भारत में हम देख रहे हैं, भारत में हमने कितनी तालियां बजाई, Vaccine आ गई, Vaccine आ गई, Vaccine आ गई, जब लगने का मौका आया तो Vaccine खत्म हो गई हो गई।
हम्म।
तो फार्मास्यूटिकल कंपनीज और जो ड्रग रेगुलेटर्स थे, थे उनके बीच में कैसा तालमेल हुआ था पूरी दुनिया में, जिन्होंने ये जानने की कोशिश की थी क्या कि इनका इस इस Vaccine कंपनी की कैपेसिटी भी इतनी है कि वो दे पाए।
हम्म।
ये बात यूरोप और पश्चिम की है, क्या है।
हम्म।
ये समस्या हमको अभी पूर्व में नहीं दिखाई दे रही है। चाइना की कम के में Vaccine की शॉर्टेज नहीं दिख रही है, है। बाकी देश और जो पूर्वी एशिया के देश है उनमें Vaccine की शॉर्टेज नहीं दिख रही है। रशिया से जो सप्लाईज ले रहे हैं स्पुतनिक की, वहां भी अभी Vaccine की उस तरीके की शॉर्टेज नहीं दिख रही। पर भारत से पश्चिम की तरफ जहां AstraZeneca, फाइजर, मॉडर्ना, ये जो कंपनियां हैं, मतलब जो फार्मास्यूटिकल कंपनीज का पश्चिमी वाला हिस्सा है, वहां ये डिस्प्यूट्स शुरू हो रहे हैं। तो पहला तो पहलू ये है कि क्या रेगुलेटर्स ने, जो यूरोपियन कमीशन का डिस्प्यूट है वो बताता है कि रेगुलेटर्स ने शायद ये देखा नहीं कि कितनी Vaccine की जरूरत थी और कंपनियों ने कैपेसिटी के बारे में गलत इंफॉर्मेशन दी।
हम्म।
दूसरा सवाल जो बीच में उभर कर सामने आया कि कई देशों ने सिद्धांत Vaccine होल्ड की है, जरूरत से ज्यादा खरीदी भी है, है।
हम्म।
आ, हमें कहें कि उन्होंने अपने एडवांस प्लानिंग के तौर पर कि उन्हें और ज्यादा आबादी को देना पड़ेगा, आगे बूस्टर डोज देना पड़ सकता है, दो दो डोज और देने पड़ सकते हैं, ये सब चर्चाएं हैं, हैं। इसके हिसाब से Vaccine खरीद कर रखी रखी है। तो क्या एक वो वजह है Vaccine की सप्लाई शॉर्ट होने की, या AstraZeneca जैसी कंपनियों ने इसका अंदाज ही नहीं किया कि वो उनसे आ, से कितनी Vaccine ले ली जाएगी? क्योंकि मैं यहाँ रेफर कर, कर संदर्भ में लाना चाहूंगा कि भारत और अमेरिका के बीच जो बातचीत चल रही है उसमें यह है कि उनके पास Astrazeneca के, के हाँ Vaccine के 40 मिलियन डोज रख हाँ चार करोड़ डोज रखे हैं जो उन्होंने कहा है कल बाइडेन ने कहा है कि हम दुनिया के देशों को बांटेंगे लेकिन हालाँकि उसमें बड़ा एक इफ़ है क्योंकि जिस बाल्टीमोर के प्लांट में वो बन रहे हैं उस बाल्टीमोर प्लांट का भी जो प्रोडक्शन था उस पर रोक लगाई गई थी क्योंकि एफडीए ने उसे अप्रूव नहीं किया था वहाँ से वहाँ कुछ सिक्योरिटी के के और सेफ्टी के कंसर्न थे।
चालीस मिलियन, चार करोड़। हाँ।
थे। लेकिन अब हमें नए सिरे से सिद्धांत पूरी दुनिया को Vaccine की ग्लोबल पाइपलाइन को देखना पड़ेगा कि Vaccine की ग्लोबल पाइपलाइन में आखिर कितनी कैपेसिटी है, कितनी डिमांड है और कितनी सप्लाई हो सकती हो सकती है, ये चुनौती। और अगर ये डिस्प्यूट्स बढ़ते चले गए आने वाले समय में तो Vaccine की सप्लाई प्रभावित हो सकती है। और भारत जैसे देश जो Vaccine की नाव में अब सवार होना शुरू कर रहे हैं, इतनी बड़ी आबादी को लेकर अब उस Vaccine की नाव में पैर रखने की कोशिश कर रहे हैं, उनकी Vaccine रणनीतियों के लिए डिस्प्यूट अच्छी खबर कहीं से नहीं है।
हाँ। हाँ। और अगली खबर पे हम बात करेंगे RBI की और RBI के ऐलान की। एक आर्टिकल है आ, वो कहता है कि जो कोविड का नया सर्ज है, तो सेकेंड वेव आई, सेकेंड वेव के बाद से हम inflation, महँगाई है, उसमें और बढ़ोतरी देख सकते हैं। अंशुमान जी, ऐसी स्थिति है कि जब आ, मतलब हमारे पास सीपीआई, डब्ल्यूपीआई का डेटा आ चुका है, महँगाई के बारे में जो बहुत ज़्यादा बहस तलब आंकड़े जारी होते हैं जहाँ से, और उसके बाद RBI का ये कहना, और वो समय जिसकी रिपोर्ट की बात हम लोग शूट के पहले कर रहे थे कि पेट्रोल का ऑयल का कंजम्पशन और कम जाएगा, चीज़ें तो बड़ी हाथ से बाहर जाती दिखाई दे रही।
अर्थव्यवस्था का हालाँकि अभी हमारी चिंताओं पर लोगों की जिंदगी बचाना और वो है, लेकिन अर्थव्यवस्था की चिंताएँ आप पीछे नहीं खिसका सकते, वो धीमे धीमे मुख्य धारा में आ ही जाए, जाएँगी। दो बड़ी खबरें हैं, एक RBI की खबर और एक स्टैंडर्ड पुअर ने भारत में जो पेट्रोल की डिमांड है या जो जो फ्यूल की डिमांड है उसमें कम से कम आ, आ, लगभग नौ परसेंट की कमी कमी का आकलन किया है।
हम्म,
और जब फ्यूल की डिमांड में 9 परसेंट की कमी का आकलन है तो इसका सीधा मतलब है कि भारत की ग्रोथ टूटने वाली है, क्योंकि ईंधन की या एनर्जी की मांग के आधार पर ही इकोनॉमी की ग्रोथ का असेसमेंट किया जाता है।
हम्म,
तो अगर भारत में करीब करीब चार लाख बैरल पर डे के आसपास की डिमांड कम हो जाएगी होगी तो इसका असर, इसका संकेत इस रूप में निकाला जा सकता है कि भारत की आर्थिक विकास दर जिसमें रिकवरी की उम्मीद थी इस साल वो नहीं होगी।
हम्म, हम्म,
दूसरी तरफ RBI RBI का के का एक आ, की टीम है डिप्टी गवर्नर की, आ, माइकल देवव्रत की, जो जो इससे पहले भी RBI की तरफ से बहुत सारे सैद्धांतिक विषयों पर अपना अपनी बात रखते रहे हैं।
देवव्रत।
उन्होंने अप्रैल के बुलेटिन में ये बात लिखी है कि भारतीय अर्थव्यवस्था में कोविड लॉकडाउन के कोविड के जो जो रीजनल लॉकडाउन है और सेकेंड वेव के कारण महँगाई बढ़ने वाली है। महँगाई बढ़ ही चुकी है, फटी चुकी है। नया आंकड़ा जब हमारे पास आएगा तो शायद और ज्यादा खराब स्थिति नजर आएगी, क्योंकि हम ऑलरेडी छह परसेंट से ऊपर महँगाई को देख की तरफ जा रहे हैं। उन्होंने इस तरह से एक संकेत देने की कोशिश की है कि भारतीय अर्थव्यवस्था में कोविड की दूसरी लहर से निपटने की जो सबसे बड़ी चुनौती वो केवल यही नहीं कि मंदी से उबरना है, बल्कि महंगाई से भी बचाना है।
हम्म।
है। हालांकि ये शब्द का इस्तेमाल नहीं किया है उन्होंने, लेकिन भारतीय अर्थव्यवस्था में स्टैगफ्लेशन की समस्या दिखती दिखाई दिखाई दे रही है। हाँ, जहां पर हम स्टैग्नेशन और inflation को जोड़ देते हैं, यानी मंदी और महंगाई दोनों एक साथ आने की चुनौती सामने दिख रही है। रिजर्व बैंक के हाथ बंधे हुए हैं। रिजर्व बैंक एक सीमा से अधिक बाजार में पूंजी नहीं छोड़ सकता इस महंगाई की परिस्थिति में, और राज्य सरकारों के आ, आ, की जेबें बिल्कुल फट चुकी हैं, खाली हैं, और कर्ज के लिए उनकी मांग आने वाले समय में बढ़ती जा रही है। जैसे ही हमारी हमारी निगाह अस्पतालों से बाहर लौटेगी, जैसे ही हम कोविड की दूसरी वेव पे थोड़ा नियंत्रण की स्थिति में आएंगे, अर्थव्यवस्था की चिंता पिछले साल से ज्यादा बड़ी होकर हमारे सामने खड़ी हो खड़ी होगी। आ, इस बात का संकेत रिजर्व बैंक ने देने की, किया है।
हाँ, क्योंकि मतलब एकदम आसान अर्थों में समझें तो ये कोढ़ में खाज वाली स्थिति है। आप
हाँ, और हम तो मंदी, मंदी से निकले ही नहीं थे, मंदी में तो हम पड़े ही हुए थे।
हाँ, तो मतलब हम ऑलरेडी कॉन्ट्रैक्शन में थे, उसमें इतना बड़ा इस वेव ने फिर से हिट किया है, तो मतलब एक एक अर्थव्यवस्था में एक बड़े फेलियर की तरफ हम देख रहे हैं, बहुत ज्यादा फिर से चीजों को फिर से संभाल के उठाने की जरूरत की तरफ दिखाई दे रही स्थितियां भी।
और एक और चीज इसमें जोड़ना जरूरी है कि ऑक्सीजन की सप्लाई को लेकर जि, जिस तरीके की जिस तरीके का गफलत और जिस तरीके का बिखराव हमें दिखाई दिया दिखाई दिया भारत की पूरी व्यवस्था में, राज्य सरकार, केंद्र सरकार और उद्योग मंत्रालय, खासतौर पर उद्योग मंत्रालय इस बात के लिए जिम्मेदार है क्योंकि ऑक्सीजन उसके मातहत आती है, इंडस्ट्रियल ऑक्सीजन आती आती है। उस बिखराव का नतीजा यह हुआ है कि भारत के प्रमुख उद्योगों के कामकाज भी लड़खड़ा गए हैं। जैसे सरकार ने एकदम एसओएस कर दिया कि स्टील कंपनी ऑक्सीजन देना शुरू करें, सीमेंट कंपनी ऑक्सीजन देना शुरू करें, बाकी जो मेटल कंपनी, ऑक्सीजन का इस्तेमाल बहुत सारे उद्योगों में होता है, इंडस्ट्रियल ऑक्सीजन सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। तो अब क्या है कि वो जो नॉर्मल रिकवरी की प्रोसेस है वो कंपनियां मेडिकल ऑक्सीजन की सप्लाई के लिए के लिए बाकी चीजों चीजों में कोशिश करने लगी, तो उसका असर उनके सामान्य संचालनों पर भी हमें दिखाई देगा देगा जब तक कि स्थिति नॉर्मल नहीं हो जाती। हमने अभी इसका इंपैक्ट असेस नहीं किया है, अभी हमारे पास किसी एजेंसी से इसका इंपैक्ट असेसमेंट नहीं आया है कि ऑक्सीजन को लेकर जो क्राइसिस हुई है और जिसमें हमने इंडस्ट्रियल ऑक्सीजन को को डाइवर्ट करने के लिए और उन पर जो दबाव बनाया उससे जो सामान्य रिकवरी की प्रक्रिया है उस पर किस, कितना असर पड़ेगा। पर चीजें उद्योगों के स्तर से भी वैसे भी लड़खड़ा गई हैं। और दूसरी चीज एक और महत्वपूर्ण यहाँ पर छोटी सी जोड़ना चाहते हैं कि उद्योग आ, अभी इस बात के को समझ ही नहीं पा रहे हैं कि सेकेंड वेव का पीक कब आएगा। हाँ, है क्या रीजनल लॉकडाउन फुल लॉकडाउन में बदल जाएंगे? सबसे बड़ा सवाल ये है, क्योंकि जिस तरह से हाँ, बहुत, क्योंकि जिस तरह जिस तरह से से एडिशन हो रहा है इन्फेक्शन के संक्रमण के केसेस में, और अगर ऐसा होगा तो उद्योगों को एक बड़ी इवेंचुअलिटी की, की तैयारी करनी पड़ेगी।
ये बहुत जगह चर्चा चल रही है।
तो वो असमंजस की स्थिति भी हमें RBI की इस रिपोर्ट में रिफ्लेक्ट होती दिखाई दे रही है।
तो ये था हमारा आज का kharcha-Pani. कैसा लगा आपको, क्या सुझाव है, क्या सवाल हैं, जरूर बताइएगा वीडियो के कमेंट सेक्शन में। अपना बहुत ख्याल रखिए, दूसरों का भी ख्याल रखिए, मदद करिए जितनी हो सके। आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।